दोस्तो मैं कांस्टेबल जी सिंग सेंटर रोजर प्रिस पोर्स का जवान हूँ मैं आप लोगों के जरिये हमारे देश के प्रतामंतरी स्रीमानिय नरंद मोदी जी तक एक संदेश पहुचाना चाहता हूँ जिसमें मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग मेरा सयोग करेंगे तो मेरा कहना ये है कि हम लोग CRP वाले इस देश के अंदर ऐसी कौन दी डूटी है जो नहीं करते लोग सबा चुनाब राजे सबा चुनाब यहां तक की छोटे मोटे ग्राम पंचार के चुनाबों में हम दूटी करते हैं इसके इलाबा बी आईपी सुकर्टी, बी बी आईपी सुकर्टी, संसत भवन, एरपोर्ट, मंदिर, मस्जिद, कुर्दवारे, कोई भी ऐसी जगए नहीं जहां पर सेंटर रेजर पुले फोर्ट के जवान अपना योगदान ना देते हूं इतना सब कुछ करने के बावजूद भी भारतिया आर्मी और सी आर्पी और बाकी भी अर्सेनिक वलों के बीच में फैसलेटियों में इतना अंतर है इतना अंतर है कि आप लोग सुनोगे तो हिरान रहे जाओए सबसे पड़ी बात मान लिए मोदी जी से मैं कहना चाहूँगा कि हमारे देश के अंदर ना जाने कितने ही सरकारी स्टूल और कॉलेज हैं जिनके अंदर बैटे टीचरों को आप पचास-पचास-शाट हैर रुपे महीने की पे दे रहे हो और उसमें साल में ना यानि कितने दिन हरते वहार वो लोग घर में रहते हैं घर में मनाते हैं और हम लोग कोई 36 गर्थ कोई जारकन के जंगलों में कोई जम्मू कस्मी के पादियों में बढ़ा रहता है ना इसको कोई बेलफेर मिलता है ना इसमय से चुटियां मिलती है हमारे इस दुख को समझने वाला कोई नहीं है दोस्तो क्या हम लोग इसके अफ़दार नहीं है इतनी डूटियां करने के पावजूर भी तो दोस्तो आर्मी वो पैंसन भी है हम लोग की पैंसन तीबो भी बंद हो गई 20 सालवार अमनों की शोड़कर जाएंगे तो क्या करेंगे एक सर्विसेमेन का कोटा भी हमको नहीं कैंटीन के सुगदा हमको नहीं मेडीकल की फैसलेटी हमको नहीं डूटी डूटी सबसे जज़ादा हमारी आर्मी को जितनी फैसिलिट मिलती है हमें उससे को एतराज नहीं मिलनी चाहिए लेकिन हमारे साथ नहीं भेदबाब क्यों हमको भी तो मिलनी चाहिए दोस्तों मेरी इस वासे आप लोग सहमत हो तो इस वीडियो को चितना हो सके आगे बढ़ाओ